हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल Dreampuff Homebaker पर। और आज हम लोग बनाएंगे नेचुरल ड्रिपिंग वाली cake. और यहाँ मेरा चॉकलेट सॉस तैयार है और क्रीम मैंने 200 ग्राम लेकर के बीट कर लिया है। स्पॉन्ज मेरी कितनी चमकदार है आप देख सकते हैं और इतना मॉइस्ट है कि इसकी हर बाइट में आज मज़ा आने वाला है। और आज की ये half kg cake मैं कितने पे छोड़ रही हूँ ये भी आपको लास्ट में बताऊँगी। तो सबसे पहले मैंने इसे कढ़ाई में बेक किया था, इसके बाद ठंडा होने दिया और रूम टेम्परेचर पर ही इसे ठंडा करना है, फ़ैन के नीचे नहीं डालना है। इसके बाद इसकी दो लेयर में मैं कट लगा रही हूँ, वो इसलिए क्योंकि ये cake जा रही है आज सिर्फ टेस्ट के लिए, किसी ओकेज़न के लिए तैयार नहीं हो रही है। यहाँ इसकी सोकिंग लगानी है हमें प्लेन वाटर से, क्योंकि बैटर में हमने ढेर सारा cocoa powder और coffee डाला है दूध के साथ। तो इस तरह से क्रीम की एक पतली सी लेयर चारों तरफ फैला लेने के बाद इसमें चॉकलेट सिरप मैं अप्लाई कर रही हूँ। आप इस चॉकलेट सिरप के जगह जो यहाँ मैंने सॉस बना के रखा है उसे भी यूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद ढेर सारा मुझे डालना था chocolate chips, जो मैं एकदम से मिस करने वाली थी और मैंने दूसरे लेयर को रख दिया था। फिर से मैंने लेयर को हटाया दूसरे हाथ में। एक्चुअली इतनी जल्दीबाजी थी, खाना चढ़ा हुआ था मेरा, 10 बजे तक हस्बैंड को ऑफिस भी भेजना होता है। तो साथ ही साथ मैंने सोचा लगे हाथ आज दो cake का ऑर्डर था तो दोनों कंप्लीट कर लूँ। तो इस तरह से हम होम बेकर टाइम टेबल को बहुत ही ध्यान में रखते हुए अपने काम को करते हैं और हमारा टाइम मैनेजमेंट ही हमारा हमारी सबसे खासियत होती है। तो यहाँ पर जो दूसरे लेयर को मैंने पलट के लिया था तो काफ़ी गैप था, उसको क्रीम के साथ फिल कर लिया इस तरह से। और अब इसे प्लेन कर लेना है। इस तरह 90 डिग्री पर रखना है अपने पैलेट नाइफ को और अगेन इसकी सोकिंग लगानी है। आप ये सोकिंग दूध से भी लगा सकते हैं। और आज की जो ये cake बनने जा रही है दोस्तों, इसके लिए जो मैंने चॉकलेट लिया है, dark chocolate लिया है 50 ग्राम, और 50 ग्राम मैंने whipping cream ली है और उसे माइक्रोवेव करके मैंने एक चॉकलेट सॉस को तैयार कर लिया है और इसके ऊपर मैं अप्लाई करने वाली हूँ। तो टॉप वाले हिस्से में ढेर सारा क्रीम नहीं जाएगा, एकदम आप देखने वाले हैं कि कितना पतला क्रीम का मैंने यहाँ यूज़ किया है। ऐसे भी हम होम बेकर को जो भी ऑर्डर आता है तो लोग स्पॉन्ज को ही ज़्यादा पसंद करते हैं और हमेशा डिमांड रहता है कि लेस क्रीम वाली ही cake बनाएं, या फिर कभी-कभी एक आध ऐसा ऑर्डर होता है जिसमें कहा जाता है क्रीम ज़्यादा दीजिएगा। तो अपनी अपनी चॉइस है, पर हमें तो जिस तरह की ऑर्डर आती है उसको हम फॉलो करते हुए अपने cake को प्रिपेयर करते हैं। और यहाँ जो हमारा क्रीम है उसे कवर कर लेना है स्पॉन्ज के ऊपर और अच्छी तरह से इसे शार्प एजेस दे देना है। तो इस तरह से मैं यहाँ पहले पैलेट नाइफ से मिलाने की कोशिश कर रही हूँ। रेस्ट काम को मैं कार्ड से करने वाली हूँ। तो यहाँ इस तरह से मैंने बची हुई क्रीम को अप्लाई कर लिया। जहाँ कहीं लग रहा था कि और क्रीम की ज़रूरत है तो वहाँ थोड़ा थोड़ा मैंने और अप्लाई कर लिया क्रीम को। इसके बाद इसे अच्छी तरह से मिला लेना है। जहाँ भी लगे एक्स्ट्रा क्रीम है उसे हटा लेना है और आप चाहें तो इसमें कॉम्बिंग भी लगा सकते हैं। और आज की जो ये cake दोस्तों मैंने दी है, ये मुझे सिर्फ तीन सौ पर छोड़ना पड़ा, क्योंकि कभी कभार क्या होता है कि जब ऑर्डर आपके पास ना हो तो खाली बैठने से अच्छा होता है कि जो ऑर्डर आता है उसे आप एक्सेप्ट करें, भले आपको इनकम ना हो इससे, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि हम ज़्यादा पूंजी फंसा करके भी नहीं बैठ सकते हैं। और यहाँ आप देख सकते हैं कितनी गाढ़ी सी वाव, जस्ट वाव चॉकलेटी cake हमारी तैयार होने वाली है। इतना गाढ़ा चॉकलेट का लेयर, ये वाला चीज़ आपको मार्केट में नहीं मिलने वाला है, यकीन कीजिए। और एक बार किसी होम बेकर को ऑर्डर दे करके देखिए, फिर दोबारा भूल जाएंगे शॉप वाली पुरानी cake खाने से, तो खाने को। और यहाँ पर मैंने 1M nozzle लिया है और उससे इस तरह किनारे में मैं फ्लावर छोड़ रही हूँ। हालांकि इसकी ज़रूरत नहीं थी, इसमें डेकोरेशन नहीं भी लगता तो इतनी अच्छी टेस्ट होने वाली है आज की इस cake की, आप यकीन नहीं कीजिएगा जब तक इसकी एक बाइट आपके मुंह में ना जाए। तो यहाँ पर इस तरह से आज की मेरी ये 300 वाली chocolate cake बन करके हो गई तैयार। तो अब आप ही समझ सकते हैं कि मुझे इसमें क्या ही बचा होगा। जी हाँ दोस्तों, आज मुझे कुछ भी इसमें बेनिफिट नहीं हुआ, लेकिन मुझे काम करना बहुत ज़्यादा पसंद है, मैं खाली नहीं बैठ सकती हूँ। इसके लिए मैंने इस cake को तैयार किया। और एक सजेशन मैं आप लोगों को भी दूंगी कि अगर आप भी मेरी तरह होम बेकर बनना चाहते हैं तो कोई भी ऑर्डर छोड़े नहीं। हो सकता है आज छोटा ऑर्डर है तो कल बड़ा भी आएगा। और इसी तरह काम करते रहना है हमें। और अपने वाईटी फैमिली मेम्बर्स के लिए ढेर सारा वीडियो लेकर के मैं आती रहूँगी। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।